टेलीविज़न एक्ट्रेस Parul Chauhan star plus के धारावाहिक ये रिश्ता क्या कहलाता है में मां का रोल निभा रही हैं। उनका कहना है कि ऑन स्क्रीन मां का रोल निभाने से उन्हें कोई हिचकिचाहट नहीं है। सपना बाबुल का विदाई में पारुल रागनी के रोल में नज़र आई थी। वहीं अब वो स्टार प्लस के धारावाहिक में स्वर्ण गोयनका की भूमिका में नज़र आ रही हैं। इसके बारे में पारुल ने कहा, स्वर्ण गोयनका का रोल मेरे लिए अब तक का सबसे अलग रोल है, क्योंकि मैं एक शादीशुदा बेटे की माँ का कैरेक्टर निभा रही हूँ। मुझे ऑन स्क्रीन माँ का रोल निभाने में कोई हिचकिचाहट नहीं है। दिन के आखिरी में ये रोल आपके लिए मायने रखता है। पारुल ने कहा कि विदाई के बाद प्रोड्यूसर राजन साहनी के साथ काम कर रही हूँ। साथ ही पारुल का कहना है कि मैं उन्हें ना नहीं कह सकती। मैं आज जो कुछ भी हूँ, उन्होंने मुझे सब कुछ दिया है और अब इसके लिए मैं कुछ नहीं कह सकती। विदाई के बाद से लोग मुझे आज भी रागनी मानते हैं और इसका क्रेडिट सिर्फ़ राजन जी को जाता है। मुझे उम्मीद है कि दर्शक स्वर्ण से भी खुद को जोड़ पाएँगे।